दोस्तो नमस्कार मैं डाक्टर प्रदीप कुमार सिंग आज आप लोगों को बताऊंगा कि जिनको पैर में फ्रेक्चर होता है और उनको चलने वाला प्लास्टर लगाए जाता है तो कैसे लगाते हैं दोस्तों सबसे पहले स्टॉकिनेट लगाते हैं उसके बाद एक साफ्ट रोल होता है वह चारो तरफ से लपेटते हैं और जहां पर बोनी प्रामिनेंस होती है वहाँ पैडिंग अच्छे से करते हैं उसके बाद plaster की पट्टियां लपेटते हैं जिसको एक प्रापर प्रेसर में लपेटा जाता है क्योंकि अगर ज़्यादा टाइट होगा तो पैर में swelling आने का डर होता है अगर लूज रहेगा तो plaster के अंदर जो हड़ी होती है वो अपने जवह से fracture वाली हड़ी खिसकने का डर होता है एक पट्टी लपेटने के बाद दोस्तों position बनाते हैं जिससे की patient प्रापर चल सके उसके बाद दूसरी पट्टी लगाते हैं जिससे की plaster मजबूत हो जा और चलने पर तूटे नहीं Thank you